नमस्कार मित्रों, राष्ट्रीय शिक्षा अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद एनसीईआरटी के निदेशक सेनापति जी ने कहा है कि नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति NEP पर अमल का सूत्र वाक्य नेशन फर्स्ट कैरेक्टर मस्ट होगा और इसके अनुरूप पाठ्यक्रम ढांचा, पाठ्यक्रम और पाठ्य पुस्तक तैयार करने की संपूर्ण प्रक्रिया वर्ष 2023-24 तक पूरी कर ली जाएगी। एनसीईआरटी के निदेशक सेनापति जी ने कहा है कि नई शिक्षा नीति के अमल का सूत्र वाक्य नेशन फर्स्ट कैरेक्टर मस्ट तय किया गया है, यानी नई पीढ़ी को अब जो भी पढ़ाया जाएगा उसमें राष्ट्रीय हित के साथ चरित्र निर्माण पर भी फोकस होगा। उन्होंने कहा कि पाठ्यक्रम में बदलाव एवं एक लंबी प्रक्रिया है और सभी बिंदुओं एवं मुद्दों पर विचार करते हुए किताबों को अंतिम रूप देने में कम से कम तीन साल का समय लगेगा। उन्होंने कहा कि राष्ट्रीय शिक्षा नीति के अनुरूप पाठ्यक्रम ढांचा, सिलेबस और पाठ्य पुस्तक तैयार करने की संपूर्ण प्रक्रिया एवं कार्य वर्ष 2023-24 तक पूरा कर ली जाएगी। सेनापति जी ने कहा है कि एनसीईआरटी ने राष्ट्रीय पाठ्यचर्या ढांचा एनसीएफ तैयार करने के लिए जमीनी काम शुरू कर दिया है। एनसीएफ को पाठ्यक्रम, पठन पाठन एवं मूल्यांकन के विविध आयामों को ध्यान में रखकर तैयार किया जाएगा, जो राष्ट्रीय शिक्षा नीति की सिफारिशों के अनुरूप होगा। उन्होंने कहा कि प्रथम चरण में पाठ्यक्रम में क्या रखना है, क्या हटाना है, इसका पूरा खाका तैयार किया जा रहा है। इसके बाद अलग अलग विषय वस्तु को तैयार करने का काम अलग अलग समिति करेगी। एनसीईआरटी निदेशक ने कहा है कि नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति में किताबों को बोझ कम किया जाएगा और बच्चों को इसकी जगह गतिविधियों से जोड़ा जाएगा। उन्हें कोडिंग, कोई एक कौशल विकास कोर्स, योगा जैसी गतिविधियों से जोड़ा जाएगा। उन्होंने कहा कि एनसीईआरटी इसके अलावा बाल अवस्था से पूर्व देखरेख एवं शिक्षा पर भी पाठ्यचर्या तैयार करेगी। इसके साथ ही स्कूली एवं प्रौढ़ शिक्षा पर भी पाठ्यक्रम तैयार हो करेगी। सेनापति ने कहा है कि एनसीईआरटी शिक्षक शिक्षा पर पाठ्यक्रम ढांचा तैयार करने में राष्ट्रीय शिक्षक शिक्षा परिषद एनसीटीसी की मदद करेगी। उन्होंने कहा कि राष्ट्रीय शिक्षा नीति के अनुरूप छात्रों के समग्र विकास को ध्यान में रखते हुए सर्वांगीण मूल्यांकन की रूपरेखा तैयार करने का काम भी शुरू हो गया है। तो दोस्तों, ये थी नई शिक्षा नीति को लेकर कुछ खास खबर, उसके पाठ्यक्रम को लेकर। और जैसा कि इसमें बताया गया है, नेशन फर्स्ट कैरेक्टर मस्ट, इस सूत्र वाक्य पर आधारित रहेगा पूरा पाठ्यक्रम। तो देखते हैं पाठ्यक्रम में और बदलाव किए जाएंगे और 2023-24 तक ये काम पूरा कर लिया जाएगा। धन्यवाद।